सुप्रभात। स्टैंडर्ड एट। हम आज बात करेंगे हमारे अभ्यासक्रम में आने वाले लेसन इलेवन यानी एकादश पाठ की। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था कि हमारी पाठ्य पुस्तक में आने वाले सभी चैप्टर का हम अभ्यास करेंगे, पर पर इस साल के लिए सिर्फ हमारे चैप्टर में से कुछ चैप्टर निकाल दिए हैं, यानी कि इस साल में ये चैप्टर का आपको अभ्यास करना नहीं है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि हमारे कौन-कौन से ऐसे लेसन हैं जिसका हम इस साल अभ्यास नहीं करेंगे। तो लेसन एक तो सेवन था सप्ताह पाठ, एवं दूसरा था भारत सप्तम पाठ जो भारत जनता अहम है, उसका भी हमने अभ्यास नहीं किया पहले सत्र में। अभी उसके बाद है अष्टम पाठ संसार सागर नायिका, जिसका भी हमने अभ्यास नहीं किया। अब आएगा उसके बाद नवम पाठ सप्तभगिनी, जिसका हमने अभ्यास कर लिया है। अब इसके बाद जो है दशम पाठ, उसका हमने अभ्यास नहीं करेंगे इस समय, यानी कि इस साल में ये दशम पाठ हमने नहीं करेंगे, अभ्यास में नहीं लेंगे। तो नीति नवनीतम ये जो पाठ है उसका आपको अभ्यास नहीं करना है, यानी कि आपके अभ्यास क्रम में से ये लेसन निकल जाएगा। अब इसके बाद बात करेंगे हम एकादश पाठ। तो इसके बाद एकादश पाठ यानी सावित्रीबाई फूले। इसके बाद द्वादश पाठ कह रक्षति कह रक्षितः। इसके बाद त्रयोदश पाठ भारत सॉरी शीतो राजति भारत स्वर्ण भूमि। इसके बाद है चतुर्दश दश पाठ आर्यभट्ट, और इसके बाद है लास्ट पंचम दश पाठ प्रहेलिका, जिसका हम इस साल में अभ्यास नहीं करने वाले हैं। ठीक है, तो इस तरह हमारे इस अभ्यासक्रम में इस साल में एक, दो, तीन और चार चैप्टर हमने निकाल दिए हैं, यानी कि हम इसका अभ्यास नहीं करेंगे। तो चलो आज हम बात करेंगे एकादश पाठ सावित्रीबाई फुले। सावित्रीबाई फुले जो एक महिला है, उसका पूरा जीवन परिचय यहाँ पे दिया गया है। तो इस तरह सावित्रीबाई फुले जो है वो शिक्षा हमारा अधिकार है, पर हमारे समाज में कई समुदाय इससे लंबे समय तक वंचित रहे थे और उसको इस अधिकार को दिलाने के लिए उसको बड़ा लंबा संघर्ष करना पड़ा था। लड़कियों तो लड़कियों को तो और ज़्यादा अवरोध झेलना पड़ा था। तो इस संघर्ष को प्रस्तुत करते हुए ये पाठ है। प्रस्तुत पाठ इस संघर्ष का नेतृत्व करने वाली प्रातः स्मरणीय एवं अनुकरणीय महिला शिरोमणि सावित्रीबाई फुले के योगदान पर केंद्रित है। चलो जानते हैं सावित्रीबाई फुले के बारे में। ऊपर निर्मितं चित्रं पश्यत। इदं चित्रं कस्याचित् पाठशालायाः वर्तते। इयं सामान्य पाठशाला न अस्ति। इयम् अस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्याशाला। एका शिक्षिका गृहात् पुस्तकानि आदाय चलति। मार्गे कश्चित् तस्याः उपरि धूलिं कश्चित् च प्रस्तरखण्डान् क्षिपति। अर्थात यहाँ पे आप देख सकते हो एक चित्र है, जिस चित्र में आप देख सकते हो कि एक पाठशाला है। ये जो ऑरेंज कलर से बनाया हुआ यहाँ पे साइड में चित्र है वो पाठशाला यानी कि एक विद्यालय का है। उसके अंदर आप देख सकते हो कि सारी लड़कियाँ बैठकर पढ़ रही है। बीच में यानी कि एक रास्ते पे एक महिला जा रही है। उसके ऊपर आसपास में देख सकते हो कि कई जो लोग हैं वो उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं तो कोई उसके ऊपर धूल फेंक रहा है, फेंक रहे हैं। और उसके पास में ही बोर्ड भी आपको एक दिखाई दे रहा है। तो इस चित्र के ऊपर से हम ये तो समझ ही गए होंगे कि ये एक शाला, एक विद्यालय से जुड़ा हुआ चित्र है। यहाँ पे जो दिया गया है जैसे कि ऊपरी निर्मितम चित्रम पश्यत, यानी ऊपर निर्मित यानी कि दिया गया है, चित्रम यानी चित्र, पश्यत यानी देखो, ऊपर दिया गया जो चित्र है उसको देखो। इदम चित्रम यानी कि यह, इदम यानी यह, चित्रम यानी चित्र, कस्याचित पाठशालायाः वर्तते, कस्याचित यानी कोई एक, पाठशाला यानी कि विद्यालय, वर्तते यानी है, ये चित्र कोई एक पाठशाला एक विद्यालय का है। इयं सामान्यः पाठशाला नास्ति, इयं यानी ये, सामान्य यानी कि सामान्य, पाठशाला यानी विद्यालय, नास्ति यानी नहीं है। यानी कि यहाँ पे जो पाठशाला आप देख सकते हो वो पाठशाला है वो कोई सामान्य पाठशाला नहीं है। क्यों? इदम अस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्याशाला, यानी कि यह, इदम यानी यह, अस्ति यानी है, महाराष्ट्र यानी महाराष्ट्र की, प्रथमा यानी प्रथम, सबसे पहली, कन्याशाला यानी कि लड़कियों की शाला, कन्याशाला। क्यों ये सामान्य पाठशाला नहीं है? क्योंकि यह पाठशाला महाराष्ट्र की प्रथम कन्याशाला है। ये जो आप देख सकते हो ना पाठशाला विद्यालय, वो महाराष्ट्र की प्रथम कन्याशाला, लड़कियों के लिए ये सबसे पहली कन्याशाला है। एका शिक्षिका, एका यानी एक, एका यानी एक, साल, शिक्षिका यानी कि शिक्षिका, टीचर, गृहात यानी घर से, पुस्तकानि यानी पुस्तकें, आदा यानी लेकर, चलती यानी चल रही है। यहाँ पे एक शिक्षिका है, वो अपने घर से पुस्तक लेकर जा रही है, चलती यानी चल रही है, जा रही है। मार्गे यानी कि रास्ते पर, कश्चित यानी कोई, तस्या यानी उसके ऊपर, ऊपरी यानी ऊपर, तस्या यानी उसके, धूलिम यानी कि धूल, कश्चित यानी कि कोई, च यानी और, प्रस्तरण खंडानो यानी कि पत्थर। मार्ग पर जब वो जा रही है तब मार्ग पर, रास्ते पर उसके ऊपर कोई धूल तो कोई उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं। क्षिपति यानी कि फेंकना। तो इस तरह उसके ऊपर कोई धूल तो कोई उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं। परम सा स्वदृढ़ निश्चय निश्चयात न विचलती। परम यानी कि परंतु, सा यानी वो, वो यानी वो जो महिला थी वो, स्वदृढ़ निश्चयात यानी कि दृढ़ मनोबल वाली, न विचलती यानी कि विचलित नहीं होती है, उसका मन है वो डगमगाता नहीं है। उसके ऊपर सब लोग, कोई उसके ऊपर धूल तो कोई उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे, फिर भी वो दृढ़ मनोबल वाली होने के कारण वो विचलित नहीं होती है, वो अपने रास्ते से हटती नहीं है। स्वविद्यालये कन्याभिः सविनोदनम् आलम्पयन्ती सा अध्यापने संलग्ना भवति। स्वविद्यालय यानी अपने विद्यालय में, अपनी पाठशाला में जाकर कन्या भी यानी कि लड़कियों के साथ, सविनोदन यानी कि मस्ती मजाक के साथ, स यानी कि साथ, विनोदनम यानी कि मजाक मस्ती के साथ, आलम्पयंती यानी कि लग जाती है, सा यानी वो, वो जो महिला है वो अध्यापने संलग्ना भवती यानी कि वो हंसी मजाक के साथ अपना अध्यापन कार्य है, अपना पढ़ाने का जो कार्य है उनमें मन लगा देती है, संलग्ना यानी मन लगा देती है। तस्याः स्वकीयम् अध्ययनमपि सहैव प्रचलति। तस्या यानी कि उसकी, जो महिला है उसकी, स्वकीयम यानी अपनी खुद की, अपनी खुद की अध्ययनमपि यानी यानी कि अपनी खुद की भी पढ़ाई, अध्ययन यानी कि पढ़ाई, अपि यानी कि भी, अपनी खुद की भी पढ़ाई सहेव यानी कि साथ में, प्रचलती यानी कि चल रही है, वो खुद भी पढ़ रही है अभी, उसकी भी पढ़ाई अभी शुरू है साथ में, वो खुद तो पढ़ा रही है पर उसके साथ साथ वो खुद भी पढ़ रही है। केयं महिला अपि यूयमिमां महिला जानीथ। केयं महिला यानी कि ये कौन महिला है। अपि यूयमिमां महिलां जानीथ, क्या आप इस महिला को जानते हैं। इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले नामधेया।
अर्थात कि ये जो महिला है वो इयमेव महाराष्ट्र, यानी कि ये जो महिला है वो महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले है। इसका नाम सावित्रीबाई फुले है। जो हमने जो हमने आगे इसका परिचय देखा कि वो रास्ते पर जा रही थी तब उसके ऊपर कोई धूल तो कोई उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे थे। ये सा ये जो सब है वो सावित्रीबाई फुले के साथ ही हुआ था। तो ये महिला और कोई नहीं पर सावित्रीबाई फुले खुद थी। जनवरी मासस्य तृतीय दिवसे अठारह सौ इकतीस तदेव ख्रीस्ताब्दे महाराष्ट्रस्य नायगांव नाम्नि स्थाने सावित्री अजायत। अर्थात जनवरी मास में तृतीय दिवस यानी तीसरे दिन 1831 ईस्वी सन 1831 में महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र यानी महाराष्ट्र के नायगांव नाम, नामनी यानी नामक, महारा, नायगांव नामक गांव में सावित्री अजायत अजायत यानी जन्म होना, यानी कि सावित्री का जन्म हुआ था। जनवरी मास के तृतीय दिन पर ईस्वी सन 1831 में महाराष्ट्र के नायगांव नामक गांव में सावित्री का जन्म हुआ था। तस्याः माता लक्ष्मीबाई पिता च खंडोजी इति अभिहितो। यानी कि तस्या, तस्याः यानी उसकी, माता यानी कि मात, लक्ष्मीबाई यानी कि सावित्रीबाई जो है उसकी माता का नाम लक्ष्मीबाई एवं पिता का नाम खंडोजी इति अभिहितो, यानी कि उसके पिता जो है वो खंडोजी थे, अभिहितो यानी कहे गए हैं। नववर्ष देशिया सा ज्योतिबा फुले महोदयन परिणीता। नौ वर्ष देशिया यानी नौ वर्ष की आयु में, सा यानी कि वो, वो यानी कि सावित्रीबाई, ज्योतिबा फुले यानी कि ज्योतिबा फुले महोदय, परिणीता यानी कि ब्याह, यानी कि वो जब नौ साल की थी तब उसका ब्याह ज्योतिबा फुले के साथ हो गया। सोऽपि तदानीं त्रयोदश वर्ष कल्पः एव आसीत्। सोऽपि यानी कि स प्लस अपि, स यानी कि वो, वो यानी ज्योतिबा, अपि यानी भी, वो भी तदानीं यानी तब त्रयोदश वर्ष कल्पः यानी त्रयोदश यानी कि तेरह साल के, एव आशित यानी कि थे, वो भी यानी ज्योतिबा फुले जो थे वो भी उस समय पर सिर्फ और सिर्फ तेरह साल के थे।
यतो हि सः स्त्रीशिक्षायाः प्रबलः समर्थकः आसीत्। अतः सावित्र्याः मनसि स्थिता अध्ययनाभिलाषा उत्साहं प्राप्तवती। अर्थात यतो ही यानी कि क्योंकि, सह यानी कि वो, स्त्री शिक्षाया यानी स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक आशित यानी कि प्रबल समर्थक थे, वो स्त्री शिक्षा में मानने वाले थे। इसीलिए अतः यानी इसीलिए सावित्र्याः यानी सावित्री के मनसी यानी मन में स्थिता यानी कि रही हुई, अध्ययन अभिलाषा यानी कि पढ़ाई की जो अभिलाषा थी वो उत्साहम प्राप्तवती, वो बढ़ जाती है। इसीलिए जो ज्योतिबा फुले है वो स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे। वो ऐसा मान रहे थे कि स्त्रियों को तो पढ़ाई करनी ही चाहिए। तो इस तरह वो प्रबल समर्थक होने के कारण सावित्री बाई के मन में जो पढ़ने की अभिलाषा थी, उसको जो इच्छा थी, वो उत्साह और बढ़ जाता है उसका। अतः इतः परं सा साग्रहम् आङ्ग्लभाषाया अपि अध्ययनं कृतवती। अर्थात इतः परम यानी कि इससे आगे, साग्रहम यानी कि बहुत उत्साह के साथ, आंग्ल भाषाया यानी कि अंग्रेजी भाषा का भी अपि अध्ययनं कृतवती यानी अध्ययन किया, कृतवती यानी किया। यानी कि इस तरह सावित्री बाई जो है वो बहुत उत्साह के साथ आगे पढ़ाई की और अंग्रेजी भाषा में उसने अध्याप अध्यापन यानी कि उसने अपनी पढ़ाई पूरी की। अठारह सौ अड़तालीस तदेव ख्रीस्ताब्दे पुणे नगरे सावित्री ज्योतिबा महोदयेन सह कन्यायानां कृते प्रदेशस्य प्रथमं विद्यालयम् आरभत। अर्थात ईस्वी सन अठारह सौ अड़तालीस में पुणे में सावित्रीबाई और ज्योतिबा महोदय दोनों ने साथ में मिलकर, सह यानी साथ में मिलकर, कन्यायानम यानी कि लड़कियों के लिए, कृते यानी लिए, लड़कियों के लिए, प्रदेशस्य प्रथम अर्थात उस राज्य का, प्रदेशस्य प्रथम यानी कि राज्य का प्रथम विद्यालय आरभत यानी पहला विद्यालय शुरू किया। इस तरह सावित्रीबाई और ज्योतिबा महोदय साथ में मिलकर अठारह सौ अड़तालीस में लड़कियों के लिए उस राज्य का पहला विद्यालय शुरू किया। तदानीं सा केवलं सप्तदश वर्षीया आसीत्। तदानीं सा यानी कि।
उस समय सा यानी वो, केवलम यानी कि केवल, सप्तदश यानी कि सत्रह साल के, आशित यानी थे। उस समय वो केवल और केवल सत्रह साल के थे। अठारह सौ इक्यावन तदेव ख्रीस्ताब्दे अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य समुदायस्य बालिकानां कृते पृथक्तया तया अपरः विद्यालय प्रारब्धः। अर्थात उसने ईस्वी सन अठारह सौ इक्यावन में अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य यानी कि छुआछूत के कारण, अस्पृश्य यानी कि छुआछूत, तिरस्कृतस्य यानी कि अपमानित हुई, समुदायस्य यानी कि उस समूह की बालिका नाम यानी कि लड़कियों के लिए, कृते यानी लिए, बालिका नाम कृते यानी लड़कियों के लिए, पृथकतया यानी अलग से, अपर यानी दूसरी, विद्यालय यानी कि विद्यालय, पाठशाला, आरब्ध प्रारब्ध यानी कि शुरू की। इस तरह अठारह सौ इक्यावन ईस्वी सन अठारह सौ इक्यावन में ये सावित्रीबाई और ज्योतिबा ने क्या किया तो उस समय पर छुआछूत के कारण अपमानित किए गए समूह की जो लड़कियां थी उसके लिए उन्होंने अलग से और दूसरा विद्यालय प्रारंभ कर दिया, यानी कि उसके लिए उसने दूसरी विद्यालय शुरू की। आगे सामाजिक कुरीतानां सावित्री मुखरम विरोधम अकरोत्, यानी कि सामाजिक कुरिवाज, सामाजिक कुरीति यानी कि सामाजिक कुरिवाज जो है, बुराइयां है, उसका सावित्री यानी सावित्री बाई मुखरम विरोधम अकरोत्, यानी कि सावित्री बाई ने जोर शोर से, मुखरम यानी जोर शोर से, विरोधम अकरोत् यानी विरोध किया, उसने उसका विरोध किया कि ये सामाजिक कुरिवाज जो है वो नहीं होने चाहिए, उसको बंद कर देना चाहिए। विधवा नाम शिरोमुंडन मुंडनस्य निराकरणाय सा साक्षात् नापितेः मिलिता, अर्थात विधवाओं का शिरोमुंडन का जो निराकरण करना था उसको, उसके लिए निराकरण करना यानी उसके दूर करने के लिए जो प्रयास करना था उसके लिए वो सा साक्षात यानी कि वो, सा यानी कि वो, वो यानी सावित्री बाई, साक्षात यानी वो खुद, नापिते यानी नाइयों के पास, मिलिता यानी मिली। क्या किया उसने कि विधवाओं का शिरोमुंडन करने की जो रिवाज था, कुरिवाज था, उसको वो बंद करना चाहती थी, उसका वो निराकरण करना चाहती थी, उसका वो रास्ता निकालना चाहती थी। उस कुरिवाज को बंद करने के लिए वो क्या करती है, वो खुद नाइयों से मिलने जाती है।
फलतः केचन नापिताः अस्यां रूढौ सहभागितानाम् अत्यजन। अर्थात फलतः यानी फल स्वरूप, परिणाम स्वरूप, यानी कि क्या परिणाम हुआ? तो केचन यानी कि कई नाइयों ने, केचन नापिता यानी कि कई नाइयों ने अस्याः रूढ़ो यानी कि इस रूढ़ी, इस रिवाज में से सहभागिता यानी कि अपनी भागीदारी, अपना जो कार्य है वो अत्यजन यानी कि छोड़ दिया। क्या हुआ? सावित्रीबाई वो नाइयों से मिली और उसको समझाया कि ये रिवाज को बंद करवाने के लिए मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। अगर आप ही ये कार्य बंद कर देंगे तो अपने आप ये रिवाज धीरे धीरे बंद हो जाएगा। इस तरह सावित्रीबाई के समझाने की वजह से नाइयों ने, कई नाइयों समझ गए और क्या किया, उसने इस रूढ़ी में से यानी इस रिवाज में से अपना कार्य बंद कर दिया, यानी इसमें से अपनी भागीदारी है वो छोड़ देते हैं। अत्यजन यानी कि छोड़ देना। एकदा सावित्र्या मार्गे द्रष्टुं यतः कूपं निकर्षा शीर्णवस्त्रावृताः तथाकथिताः निम्नजातीयाः काश्चित् नार्यः जलं पातुं याचन्ते स्म। अर्थात सावित्र्या मार्गे यानी कि सावित्रीबाई जो है वो मार्गे यानी कि रास्ते पर, द्रष्टुम यत यानी कि देखा, यतः कूपम यानी कि कुएँ, कूप यानी कि कूपम यानी कुएँ पे, कुएँ के पास, निकर्षा यानी पास। एक बार सावित्रीबाई, एकदा यानी एक बार, एक बार सावित्रीबाई देखती है रास्ते पर कि कुएँ के पास, निकर्षा यानी पास, शीर्ण वस्त्रावृता यानी शीर्ण यानी पुराने फटे हुए कपड़े, वस्त्र यानी कि वस्त्र कपड़े, वृत्ता यानी कि लिपटी हुई यानी कि ऐसे कपड़े पहनी हुई, निम्न जातियाँ यानी कि नीची जाति की, काश्चित यानी कि कई, नार्य यानी कि नारियाँ, स्त्रियाँ जो है वो जलम पातुम यानी कि पानी पीने के लिए, जलम यानी कि पानी, पातुम यानी कि पीने के लिए, याचन्ते स्म यानी मांग रही थी। एक बार सावित्रीबाई रास्ते पर क्या देखती है कि कुएँ के पास में फटे कपड़े हुए फटे हुए कपड़ों में लिपटी हुई कुछ स्त्रियाँ जो है निम्न जाति की, नीची कास्ट की जो स्त्रियाँ हैं वो पानी पीने के लिए मांग रही थी। तब उच्च वर्गीयाः उपहासम कुर्वतः, तब क्या हुआ तो उच्च वर्गीय यानी ऊँचे वर्ग की जो स्त्रियाँ थी वो उपहासम यानी कि मजाक, कुर्वतः कुर्वन्तः यानी कि कर रही थी। उस समय वो उच्च वर्ग की जो स्त्रियाँ हैं वो उसका मजाक कर रही थी।
कूपातः जलोधारणम अवारयण, यानी कि कूपात यानी कि कुएँ में से, जलोधरणम यानी कि पानी लेने से, अवारण यानी रोक रही थी। उच्च वर्ग की स्त्रियाँ क्या कर रही थी उस समय? तो वो निम्न जाति की जो स्त्रियाँ थी उसका मजाक उड़ा रही थी और उसको जल लेने से, पानी लेने से मना कर रही थी, उसको रोक रही थी। अवारण यानी रोकना, मना करना। सावित्री एतत् अपमानं सोढुं न शक्नोत, यानी कि सावित्री जो है, सावित्री बाई जो है वो एतत् यानी यह, अपमानम यानी अपमान, सोढुम न शक्नोत यानी कि नहीं, शक्नोत यानी कि सहन नहीं किया। सावित्री बाई जो है वो ये अपमान को सहन नहीं किया। सा ताहा स्त्रियः निज गृहम नीतवती। सा यानी वो, सावित्री बाई जो है वो, ताहा यानी कि उस सबको, स्त्रिय यानी कि स्त्रियों को, वो सारी स्त्रियों को निज गृहम यानी अपने घर, नीतवती यानी ले जाती है। उस समय सावित्री बाई से ये अपमान सहन नहीं होता है और वो ये सारी स्त्रियों को अपना घर ले, अपने घर ले जाती है। निज गृहम यानी अपने घर, नितवती यानी ले जाना, वो ले जाती है। तड़ागम दर्शित दर्शयित्वा अकथयत च यत यथेष्टम जलम नयत। तड़ागम दसी दर्शयित्वा यानी कि तड़ा, तड़ागम यानी कि तालाब, दर्शयित्वा यानी कि दिखाकर, अकथयत यानी कहना, च यत, यत यानी जो, यथेष्टम यानी कि जिसको जितना चाहिए, जलम नयत यानी कि जल ले जाओ, नयत यानी ले जाना, जलम यानी पानी, वो अपने घर ले जाती है और तालाब दिखाकर कहती है, अकथयत यानी कहना, वो कहती है कि जिसको जितना पानी चाहिए वो ले जाए। सार्वजनिकोऽयं तड़ागः, ये जो है ताला, तड़ागः यानी कि तालाब, सार्वजनिकोऽयं यानी कि सार्वजनिक है, ये तालाब है वो सार्वजनिक है। सार्वजनिक यानी सबके लिए, किसी के ऊंच नीच या जाति पाति के लिए प्रतिबंध नहीं है इसका। सार्वजनिक यानी सब उसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह सावित्रीबाई अपने घर पे लेकर वो तालाब दिखाती है और कहती है कि यहाँ से सब लोग जिसको जितना जल चाहिए उतना ले जा सकते हैं, क्योंकि ये तालाब जो है वो सार्वजनिक है। अस्मात् जलग्रहणे नास्ति जाति बंधनम। अस्मात् यानी कि यहाँ से, जल ग्रहणी यानी कि जल लेने के लिए नास्ति यानी नहीं है, जाति बंधनम यानी कि जाति का कोई प्रबंध नहीं है, कोई जाति का बंधन नहीं है। यहाँ से जल लेने के लिए कोई जाति बंधन नहीं है। तया मनुष्याणां समानतायाः स्वतंत्रतायाश्च पक्षः सर्वदा सर्वथा समर्थितः। अर्थात तया मनुष्याणाम यानी कि उन्होंने मनुष्यों की, मनुष्याणाम यानी मनुष्यों की समानताया यानी कि समानता और स्वतंत्रतायाश्च यानी कि स्वतंत्रता पर पक्ष में स्वत समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में रहकर सर्वदा यानी हमेशा समर्थ, सर्वथा समर्पित यानी कि हमेशा उसका समर्थन किया। इस तरह सावित्रीबाई उसके लिए हमेशा अपना समर्थन दे दिया, पूरी तरह से उसका समर्थन करती थी। तो आज हम इस पीरियड में ये लेसन का अभ्यास यहाँ तक रखते हैं। नेक्स्ट पीरियड में इसके पाठ का आगे का अभ्यास करेंगे। तो चलो आज का
इस का।
आज पीरियड का हम होमवर्क नोट कर लीजिए। आज का इस पीरियड का होमवर्क है, ये जो लेसन है हमारा एकादश पाठ सावित्रीबाई फूले, उसके शब्दार्थ जो है वो आपको संस्कृत की सी डब्ल्यू में लिख देने हैं। नेक्स्ट पीरियड में हम इस लेसन का आगे का अभ्यास भी करेंगे और साथ साथ में इसका अभ्यास यानी कि इसकी एक्सरसाइज भी समझेंगे। तो इस तरह आप लोग आज के दिन का आज ही होमवर्क कर लीजिए, ताकि नेक्स्ट पीरियड में जब हम अभ्यास करने बैठे यानी एक्सरसाइज हम समझे, तब आपका ये होमवर्क हो गया हो तो आप आगे का कार्य भी जल्दी से कर सको। तो मैंने लास्ट पीरियड में भी आप लोगों को होमवर्क दिया था। अश्मद के रूप हमने जो समझे थे वो ग्रामर की बुक में आप लोगों को लिखने के लिए दिए थे, अश्मद और युष्मद के। तो वो होमवर्क भी आप सबका हो गया होगा। आशा करती हूँ कि सबने संस्कृत की ग्रामर की व्याकरण की बुक में वो लिख दिए होंगे। तो उसके भी फ़ोटो आप लोग मुझे सेंड कर दीजिए। और आज हमने जो ये शब्दार्था दिए हैं होमवर्क में, उसके भी फ़ोटो आप जल्दी से मुझे सेंड कर दीजिए। Thank you.